पूरियो जंगू अज़े दोस्तों आज हम ब्याग दिजाने के कट्टिंग करना सीखेंगे तो पहले हम इसमें सोल्टर लेंगे सोल्टर हमने यह साढ़े पांच इंज पर रखा है साढ़े पांच इंज पर हम इसके आर मोल का निसान लगा देंगे कि इस ते समने बोक्स बना दिया साढ़े पांच इंज अब इसे राउंड से देते हमें इस तरह से गोल करेंगे तो यह हमने गोल कर दिया अब आएंगा हम चेस्ट पर इसे हम छती सिंस कर बना रहें तो नाइन इंच पर निसान लाएं माजन के लिए देड़ इंच बढ़ाया है कमर ती से तो साढ़े साथ रखेंगे माजन उतना ही रखें जितना हमने उपर रखा अब इन दोनों को मिस तरह से जॉइंट कर देंगे अब आएंगे हम नेक करना सिखेंगे तो मैंने और बना रहे हैं बैक बिलाज को तो मैं इस तरह से निसान लगाओंगी कि तीन इंच पर कि और यहां से मैंने दो इंच रखा है कि अब डिजाइन देने के लिए मैंने यहां पर चार इंच पर निसान लगाया कि और इसका एक बोक्स बनाया शाड़े देस से इस तरह से अब कि अब में इसमें डिजाइन देने जा रहें किस तरह से जाएं जूंगी कि इस तरह मैंने इसमें डिजाइन दिया है कि तो मैं इसे ड्राग कर दें जिसे कि आपको अच्छी तरह से दिखाई देते गई कि इस तो यह समार्ड डिजाइन बना हुआ है कि इस तरह समार्ड डिजाइन कंप्लीट हो गया बनकर अब हम इसी पर यह में कटिंग करने है कि इस तरह से टाजर गपका झाल बनकर अधम इस तरह से तरह से तरह से तरह से तरह समार्ड पाड़ चाहिए अग्धिस तरह से जिए गवगए है झाली प्राइब है झाल झाल कि इसी तरह से यहां भी करना हमें इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहां से कट लगा देंगे फेस के बाद हम इस पर कटिंग कर देंगे इसी तरह से भी सब्साइब आउड़र्भ करेंगे सब्साइब के उस्ताइब कर दोदों करेंगे उसका तो सुच्छौ कि आया जो खूब दूस्तों से इस तरह से बनकर आया आए यह दिजयन कशिव हो आएक आप है आण को ए ए ऐसी हमें पट्टि काटनिया जोएन करना तो हमारा ऐसी सेफ बनकर त्यार हो जाएगा कपड़े पर